तो आपको ऑफलाइन के साथ साथ ऑनलाइन में भी काफ़ी बेहतरीन बजट की टीवी मिल जाएंगे। Smart TV, OLED, QLED, 4K और भी कई सारे रेंज है। अब तो फ्रेम टीवी भी आ गया है। लेकिन आपके लिए कौन सा बेस्ट टीवी होगा ये थोड़ा कन्फ्यूजन है। टीवी की दुनिया हर दिन अपग्रेड हो रही है। पहले आपको हर घर में एक बड़े डिब्बे वाला टीवी दिखता था, मेरे घर में भी पहले था, लेकिन अब हर घर में आपको एक smart tv, एक एलईडी टीवी देखने को मिल रहा है। और आप एक स्मार्टफोन नहीं, एक टीवी ले रहे हो तो आप जरूर चाहोगे कि जो टीवी आप ले रहे हैं वो एटलीस्ट पाँच साल, चार साल, आठ साल, दस साल चलना चाहिए। आप बार बार टीवी को चेंज नहीं करोगे। तो आज के इस वीडियो में आपको इस TV buying guide 2022 में कुछ बेसिक चीज़ें बताने वाला हूँ, कुछ बेसिक टिप पॉइंट्स बताने वाला हूँ जो आपको एक टीवी बाय करने के पहले ध्यान में रखना चाहिए और कैसे आप अपने लिए एक बेस्ट टीवी पिक कर सकते हैं। सो हे गाइस, मैं हूं कौशिक, आप देख रहे हैं Tecmates, welcome back to my channel. तो एक टीवी बाय करने के पहले सबसे पहली चीज़ जो आपको ध्यान में रखनी है वो है आपका बजट। सबसे पहले आपको अपना बजट सेट कर लेना है। आपको मार्केट में कई तरह के टीवी मिल जाएंगे, OLED, smart TV, 4K, frame TV, और आपको मार्केट में पाँच हज़ार से लेकर दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, यहाँ तक कि एक लाख, दो लाख रुपए तक का भी टीवी आ चुका है। आपको सबसे पहले अपना एक बजट सेट कर लेना है कि आप एक टीवी पर कितना एक्सपेंस करना चाहते हैं। आप एक स्मार्टफोन को बार बार एक दो साल में चेंज कर सकते हैं, लेकिन आप एक टीवी को एक दो साल में चेंज नहीं करोगे। आप जो टीवी ले रहे हैं आप जरूर चाहोगे कि एटलीस्ट आपका जो वो टीवी है वो पाँच से दस साल चलना चाहिए। जब भी एक टीवी ले रहे हो, अगर आपका बजट के थोड़ा सा क्रॉस भी जा रहा है, आपने दस हज़ार का सोच के रखा है, दस हज़ार बारह हज़ार लेना है और आपको एक अच्छा बेस्ट डील मिल रहा है पंद्रह हज़ार रुपये का, तो वो आपको ले लेना चाहिए। और इसी में मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा कि अगर आप अभी टीवी ले रहे हैं तो एक smart tv लें, एक नॉर्मल टीवी नहीं। आपको नॉर्मल टीवी लेकर अभी कोई फ़ायदा नहीं। आप चाहे उसमें इंटरनेट यूज करें या ना करें, लेकिन आपको एक smart tv ही लेना चाहिए, क्योंकि आगे जाकर आपको काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आपको एक smart tv पर ही मिलेगा। उसके बाद दूसरी चीज़, टीवी ब्रांड्स। आपको पहले सैमसंग, सोनी और एलजी का ही टीवी देखने को मिलता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। आपको काफ़ी सारे ब्रांड्स मिल जाएंगे मार्केट में जिनका टीवी बेस्ट है, बजट के अंदर आता है। आपको काफ़ी सारे स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनी के भी ब्रांड्स मिल जाएंगे जिन्होंने हाल फिलहाल में अपना एक बेस्ट बजट वाला टीवी लॉन्च किया है, उसे भी आप ट्राई कर सकते हो। आपको स्मार्टफोन ब्रांड वाली company M I, Realme, Redmi, OnePlus, Nokia, Infinix, इन्होंने भी अपना एक बेस्ट बजट टीवी को लॉन्च किया है। आप इन सारे स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनी के टीवी को भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि जो टीवी आप एम आई या रियलमी का बारह हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये के ले रहे हो, वो टीवी अगर सेम चीज़ एल जी, सैमसंग या सोनी का लेने जाओगे तो वो आपको बीस हज़ार रुपये पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो है आफ्टर सेल सर्विस।
टीवी लेने के बाद क्या होता है, आप जिस कंपनी का टीवी ले रहे हैं उसका सर्विस कैसा है आपके नियरेस्ट एरिया में, वो देखना ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि अगर आपको टीवी में इंस्टॉलेशन कराना है या कुछ भी फिक्स कराना है तो अगर उस ब्रांड का, उस कंपनी का सर्विस सेंटर आपके नियरेस्ट एरिया में अवेलेबल है तो आप तुरंत कॉल करके बुला सकते हो। जैसे कि मेरा यहाँ पर एलजी और सैमसंग का ज़्यादातर सर्विस सेंटर नियरेस्ट एरिया में पड़ता है, तो मेरे लिए एक एलजी या सैमसंग का टीवी लेना ज़्यादा बेटर होगा। मैं तुरंत कुछ भी इंस्टॉलेशन या फिक्स करने के लिए सर्विस सेंटर पर कॉल करके बुला सकता हूँ। लेकिन काफ़ी सारी नई कंपनियां भी आई है जिनका टीवी तो ऑनलाइन में मिल रहा है लेकिन आपको उसका सर्विस कहीं नहीं मिल रहा है। तो ये इन चीज़ों से आपको बचना चाहिए, देखना चाहिए कि आपके नियरेस्ट एरिया में कौन सा सर्विस सेंटर ज़्यादा अच्छा है और है। उसके बाद अगला एक इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है स्क्रीन साइज, और ये सबसे बड़ा फैक्टर है। आपको कोई टीवी में कोई चीज़ मिल रही है या नहीं मिल रही है इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, लेकिन एक स्क्रीन साइज से बहुत ही बड़ा फ़र्क पड़ेगा। स्क्रीन साइज से ही आपके बजट को भी डिसाइड करेगा और स्क्रीन साइज से ये पता चलेगा कि उस टीवी का प्राइस कितना होने वाला है। लेकिन कितने इंच का टीवी लेना चाहिए ये सोचने से पहले आपको ये सोचना है कि आप जो नया टीवी ले रहे हैं उसे कहाँ पर रखेंगे, वॉल माउंट करना है या डेस्क पे रखना है। एक छोटी सी फैमिली है इसलिए ले रहे हैं, या एक बड़ी सी फैमिली है सब लोग इकट्ठा होकर टीवी देखते हैं इसलिए ले रहे हो, या गेमिंग करना है इसलिए ले रहे हो। आपको मार्केट में 24 inch, 32 inch, 40 inch, 55 inch, 65 inch, 75 inch तक का भी टीवी मिल जाएगा। लेकिन जितने भी सारे इंच के टीवी है सबका रेंज, व्यू डिस्टेंस अलग है। अगर आप 5 से 6 फीट की दूरी पर टीवी रखकर देखोगे तो आपके लिए 32 इंच टीवी ज़्यादा बेटर होगा। अगर आप 6 से 9 फीट के अंदर टीवी रखकर देखोगे तो आपके लिए 40 इंच का टीवी ज़्यादा बेटर होगा। अगर आप 6 से 10 फीट के अंदर टीवी रखकर देखोगे तो आपके लिए 50 इंच का टीवी ज़्यादा बेटर होगा। इसी तरह अगर आप 10 से 12 फीट या उससे ज़्यादा इंच दूरी पर टीवी रखकर देखते हैं तो आपके लिए 65 इंच या 75 इंच का टीवी ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि आपने एक 55 इंच या 65 इंच का 4K TV ले चुके हैं और आपका कमरा छोटा है, 3-4 फीट की दूरी पर उस टीवी को रखे हैं, तो आपको वो 4K TV वैसा एक्सपीरियंस नहीं देने वाला जो उस टीवी काम का है। आपका कहीं ना कहीं पैसा बर्बाद जा रहा है। इसलिए स्क्रीन साइज सोचने से पहले आपको ये डिसाइड करना है कि आप टीवी का यूज किस तरह करेंगे और कहां पर रखकर करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है जो कि जरूरी पॉइंट है, वो है डिस्प्ले टाइप। आपको मार्केट में तीन तरह के डिस्प्ले वाला टीवी मिल जाएगा। सबसे पहला एक एलईडी, दूसरा QLED और तीसरा OLED। अब LED तो ये ज़्यादातर लो रेंज और मिड रेंज वाले टीवी में इस पैनल का यूज किया जा रहा है। आप जितने भी सारे 10-20 हज़ार रुपये के smart tv लोगे आपको ये पैनल देखने को मिलेगा। ये पैनल काफ़ी पतला होता है और इसमें दो तरह का टाइप होता है। एलईडी के एक पैनल में आपको एज लाइट का यूज किया जाता है, जिसमें एलईडी सिर्फ स्क्रीन के किनारे पर रखी जाती है और उसके थ्रू आपको पिक्चर प्रोड्यूस किया जाता है। और दूसरी ओर बैकलिट लाइट्स जो स्क्रीन के ठीक नीचे रखी जाती है और उसके थ्रू आपको पिक्चर प्रोड्यूस किया जाता है। इसलिए LED TV में आपको ब्लैक एरियाज उतना ज़्यादा परफेक्ट ब्लैक दिखाई नहीं देगा, वहाँ पर आपको ग्रे एरियाज दिखाई देगा, लेकिन ये काफ़ी सस्ते पैनल होते हैं। उसके बाद QLED TV, तो ये क्वांटम डॉट फिल्टर टेक्नोलॉजी का यूज करती है पिक्चर को प्रोड्यूस करने के लिए और इस टीवी पर आपको कलर्स काफ़ी अच्छे दिखाई मिलेगा। यहाँ पर आपको ब्राइटनेस लेवल इस QLED TV में काफ़ी अच्छा दिखाई देगा और इस पैनल का यूज ज़्यादातर आपको LG, सोनी, फिलिप्स जैसे ब्रांड में दिखाई देगा और ये LCD और LED के मुकाबले काफ़ी महंगे होते हैं, तो ये आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद आता है OLED TV। आपको थोड़ा कन्फ्यूजन लग रहा होगा कि ये भाई कितनी तरह का पैनल होता है, मुझे तो बस टीवी लेना है, तो आपको ये जानना ज़रूरी है। तो OLED TV, ये OLED TV में क्या होता है कि जितने भी सारे पिक्सल्स होते हैं उसका खुद का लाइट होता है, इसलिए ये पैनल ब्लैक एरिया सब ज़्यादा अच्छे से प्रोड्यूस करता है। पिक्चर्स में जो ब्लैक एरिया है वो ज़्यादा अच्छे से परफेक्ट दिखाई देता है एक QLED के कंपैरिजन में। और ये क्या होता है कि ब्लर फ्री पिक्चर देता है, इसमें कलर्स काफ़ी अच्छे दिखाई देते हैं और ये काफ़ी महंगे होते हैं और इसका यूज ज़्यादातर सैमसंग कंपनी ही करती है। तो I hope आपको तीनों के बारे में, तीनों डिस्प्ले के बारे में पता चल गया होगा, लेकिन अगर आपको और भी डिटेल्स में जाननी है तो मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, वहाँ पर आप देख लेना। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है जो कि जरूरी पॉइंट है, वो है टीवी रिजोल्यूशन। जितना ज़्यादा रिजोल्यूशन, इसका मतलब कि उतना अच्छे से क्लियरिटी आपको पिक्चर्स पर दिखाई देगा, आपके टीवी में उतना क्लियरिटी चीज़ें दिखाई देगी। लेकिन यहाँ पर आपको मोस्टली मार्केट में तीन तरह का टीवी रिजोल्यूशन मिल जाएगा। एक hd ready यानी कि सेवन ट्वेंटी पी, और इसमें H D setup box use कर सकते हो और इसका प्राइस बारह पंद्रह हज़ार जो भी आपको लो रेंज वाले टीवी है उसमें आपको hd ready TV मिल जाएगा। उसके बाद आता है फुल एच डी जी यानी कि ten eighty P, ninety twenty into ten eighty P, और इसमें दो मिलियन से भी ज़्यादा पिक्सल्स होते हैं और ये H D setup box लगाने के लिए सही है, लेकिन इसका प्राइस आपको बीस हज़ार रुपये से ऊपर रखने वाला है अगर आप बत्तीस इंच का टीवी ले रहे हैं। उसके बाद आता है फोर के या अल्ट्रा एच डी यानी ट्वेंटी वन सिक्सटी पी, इसमें आपको एट मिलियन से भी ज़्यादा पिक्सल्स होते हैं और ये एक फोर के टीवी होता है। अगर आप गेमिंग करते हैं, स्ट्रीमिंग करते हैं, आप टीवी पर ज़्यादा कलर्स वाले या स्ट्रीमिंग वाले चीज़ें देखते हैं तो इसके लिए वो चीज़ें, ये फोर के टीवी ज़्यादा अच्छा है। लेकिन इसका प्राइस जो है वो फोर्टी थाउजेंड से ऊपर रहता है अगर आप बत्तीस इंच का टीवी ले रहे हो एक फोर के में। लेकिन यहाँ पर आप कैसे डिसाइड करेंगे कि आपको कौन सा रिजोल्यूशन आपके लिए बेस्ट फिट होगा, तो ये आपके ऊपर है कि आप उस टीवी का यूज कहाँ पर करेंगे और कैसे करेंगे। अगर आपको अपने लिए लेना है या आपको हॉल में रखना है, ये सारी चीज़ें देखकर आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कितना बड़ा या कितना रिजोल्यूशन वाला टीवी लेना चाहिए। उसके बाद इसमें और एक पॉइंट क्या आ जाता है, फोर के में एच डी आर। आपको सोनी के लगभग टीवी में आपने देखा होगा फोर के एच डी आर लिखा हुआ रहता है। एच डी आर मतलब हाई डायनेमिक रेंज, और इसी कारण आपके पिक्चर्स में और भी ज़्यादा क्लियर, आपके पिक्चर्स में रिच कलर और ब्राइटनेस ज़्यादा अच्छे से, डार्कनेस एरिया ज़्यादा अच्छे से दिखाई देगा। उसके बाद आता है रिफ्रेश रेट।
आपको रिफ्रेश रेट ये बताता है कि स्क्रीन पर पर सेकंड एक पिक्चर कितने बार रिफ्रेश होती है। जितना ज़्यादा रिफ्रेश रेट होगा उतना ज़्यादा आपको क्लियर स्क्रीन पर इमेज दिखाई देगा और बिना ब्लर का फास्ट मोशन वाला पिक्चर्स दिखाई देगा। लेकिन यहाँ पर क्या है कि नॉर्मली आपको 60 हर्ट्ज़ वाला डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा, लेकिन उससे जो अगर हाई जाएंगे तो 120 हर्ट्ज़ या उससे भी ऊपर मिल जाएगा, 144 हर्ट्ज़ तक का। लेकिन यहाँ पर क्या है कि आप उस टीवी का यूज किस लिए ले रहे हो, पर्पस क्या है। अगर आपको गेमिंग कंसोल लगाकर यूज करना है, गेमिंग करना है, स्ट्रीमिंग करना है, तो फिर आपको रिफ्रेश रेट पर ध्यान देना है। अदरवाइज आपको नॉर्मल टीवी में रिफ्रेश रेट पर उतना ध्यान नहीं देना है। उसके बाद है कॉन्ट्रास्ट रेशियो। कॉन्ट्रास्ट रेशियो क्या है कि जितना ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट रेशियो होगा आपके टीवी पर उतना ज़्यादा डिटेल्स में पिक्चर में आपको दिखाई देगा। उतने डिटेल्स में पिक्चर में आपको ब्लैक एरियाज, लाइट एरियाज और उतने डिटेल्स में आपको पिक्चर में ऑब्जेक्ट दिखाई देगा। लेकिन ये चीज़ें कब ध्यान में देना है, जब आप एक OLED TV ले रहे हो। OLED TV में अगर आप बेस्ट पिक्चर क्वालिटी चाहते हैं तो फिर आपको कॉन्ट्रास्ट रेशियो पर ध्यान देना है कि उस टीवी पर कितना कॉन्ट्रास्ट रेशियो मिल रहा है। उसके बाद है सॉफ्टवेयर और OS। आपको मोस्टली अगर आप smart tv ले रहे हो तो उसमें यूट्यूब और नेटफ्लिक्स और अमेजन प्राइम स्ट्रीमिंग सर्विस तो मिलेगा ही और कुछ ऐप्स का भी सपोर्ट मिल जाएगा। लेकिन आपको मार्केट में तीन तरह का टीवी मिल जाएगा, तीन तरह के OS वाला जो आप देख सकते हैं। सबसे पहला होता है एंड्रॉयड टीवी, जो कि गूगल का सर्टिफाइड एंड्रॉयड टीवी होता है, उसमें आपको प्योर एंड्रॉयड एक्सपीरियंस मिलेगा जो आपको एक फ़ोन में मिलता है। उसके बाद आता है एंड्रॉयड बेस्ड smart tv, जहां पर आपको एंड्रॉयड का तो एक्सपीरियंस मिलता है, एंड्रॉयड ऐप का भी सपोर्ट मिलेगा, लेकिन इसके अंदर के जो लेयर्स होते हैं, सेटिंग्स होते हैं, वो कंपनी का खुद का होता है और वहाँ पर आपको गूगल एक्सपीरियंस मिलेगा, लेकिन वो ऐसा नहीं मिलता है एक सर्टिफाइड एंड्रॉयड टीवी के कंपेरिजन में। और उसके बाद तीसरा जो होता है, कुछ कंपनी जो खुद का OS ही देती है, जैसे कि LG का अगर टीवी ले रहे हैं तो वहाँ पर आपको वेब OS मिलता है। अगर आप सैमसंग का टीवी लेते हैं तो वहाँ पर आपको टाइजन OS मिलता है। मैंने रिसेंटली एक सैमसंग का टीवी बाय किया हूँ और उसमें मेरे को टाइजन OS मिलता है। टाइजन OS में भी आपको लगभग एंड्रॉयड के जितने भी सारे मोस्टली पॉपुलर एप्लीकेशन है वो आप यूज कर सकते हो, उसमें स्ट्रीमिंग कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर गूगल का जो एक्सपीरियंस है जो एंड्रॉयड में मिल रहा है वो आपको टाइजन OS में या वेब OS में देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद अगला पॉइंट है पोर्ट्स एंड कनेक्टिविटी। आप जब भी एक न्यू टीवी बाय कर रहे हो, तीन चीज़ ध्यान देना उस टीवी पर क्या होना चाहिए, HDMI port, USB port और एक ऑडियो पोर्ट। एक ही हो लेकिन तीनों एक एक हो, अगर नहीं है तो नहीं लेना, क्योंकि अगर आप जो टीवी ले रहे हो उसमें अगर HDMI port है तो आप एक्सटर्नल डिवाइस, जो भी डिवाइस है वो यूज कर सकते हो, चाहे लैपटॉप हो, चाहे DVD player हो, चाहे एक्सटर्नल डिस्प्ले हो। अगर उसमें USB है तो ये तो एक वरदान है कि आप उसमें पेन ड्राइव और हार्ड ड्राइव लगाकर अपनी जितनी भी सारी चीज़ें हैं वो एक्सेस कर सकते हो। और ऑडियो पोर्ट, अगर ऑडियो पोर्ट है तो आप एक्सटर्नल जितने भी सारे स्पीकर है वो लगाकर यूज कर सकते हो, लेकिन इसके जगह पर अगर आपको उस टीवी में ब्लूटूथ मिल रहा है तो उसके थ्रू भी आप स्पीकर को कनेक्ट कर सकते हैं और यूज कर सकते हैं। और सबसे ज़रूरी चीज़ RCA port, ये तो रहेगा ही, अगर आपको उस टीवी पर सेटअप बॉक्स यूज करना है तो ये तो रहना ही रहना है।
उसके बाद आता है साउंड, जो कि एक इंपॉर्टेंट पार्ट है डिस्प्ले के साथ साथ। अगर आप एक टीवी ले रहे हैं तो यहाँ पर क्या है कि जितना ज़्यादा वाट का स्पीकर लेंगे उतना ज़्यादा आपको लाउड साउंड मिलने वाला है उस टीवी में। और अगर आप मिड रेंज लो रेंज का टीवी लेते हैं तो उसमें एटलीस्ट टेन से ट्वेंटी वाट का स्पीकर वाला साउंड रहता है। तो यहाँ पर आपको ध्यान में क्या रखना है कि एटलीस्ट जो टीवी आप ले रहे हैं उसमें ट्वेंटी वाट का स्पीकर हो। टेन वाट का स्पीकर बहुत ही ज़्यादा लो हो जाता है। मैंने भी जो रिसेंटली एक सैमसंग का टीवी लिया उसमें मैंने ये देखा कि ट्वेंटी वाट का स्पीकर होना चाहिए। मेरे को सेम टीवी एलजी का मिल रहा था लेकिन उसमें टेन वाट का स्पीकर था, तो मैंने सैमसंग का लिया जिसमें मुझे ट्वेंटी वाट का स्पीकर मिला। तो ये आपको ध्यान में रखना है। इसमें फिर और क्या दो तीन चीज़ें ऐड हो जाती है, वो है डॉल्बी एटॉम्स और डीटीएस साउंड। और अगर आप एक डीटीएस या डॉल्बी एटॉम्स वाला टीवी लेते हैं तो वहाँ पर अगर आप मूवी देख रहे हो तो आपको एक हॉल वाला एक्सपीरियंस मिलने वाला है घर पर ही। उसके बाद है टीवी रिमोट, जिसके कारण हर घर में एक क्रिकेट के दिन लड़ाई होता है टीवी रिमोट को लेकर कि मेरे को क्रिकेट देखना है और मेरे को सीरियल देखना है। तो ये इंश्योर करना कि जो आप टीवी ले रहे हैं उसका जो टीवी रिमोट है वो ज़्यादा बल्कि ना हो, नेविगेशन आसान हो। अगर आप एक एंड्रॉयड सर्टिफाइड टीवी लेते हैं तो फिर वहाँ पर आपको गूगल असिस्टेंट वाला वॉइस कंट्रोल वाला टीवी रिमोट भी मिल जाएगा। लेकिन अगर आप सैमसंग का पुराना टीवी लेते हैं या सैमसंग का मिड रेंज लो रेंज का टीवी लेते हैं तो वहाँ पर आपको बल्कि टीवी रिमोट देखने को मिलता है। नेटफ्लिक्स, अमेजन प्राइम और यूट्यूब जैसे रिमोट्स डेडिकेटेड बटन मिल जाएंगे, लेकिन बाकी सारी चीज़ें बल्कि रहती है। तो बस फ्रेंड्स, ये था TV buying guide. I hope अब आप इस पूरे वीडियो को देखकर अपने लिए एक अच्छा टीवी पिक कर पाए होंगे। लेकिन अभी भी अगर कोई भी कंफ्यूजन है टीवी बाइंग को लेकर तो नीचे कमेंट कर देना, मैं उसको रिप्लाई जरूर दूंगा। और नेक्स्ट वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए चीज़ों को आसान कर देने का और हर रेंज की टीवी बताने के लिए। सो, अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो like comment share subscribe to my channel. और इस वीडियो में कोई भी सवाल हो नीचे कमेंट कर बेझिझक पूछ सकते हो। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।